अगर हम अप्रेल में उट्टो सेल्स की वात करें तो मसबूत जो बिक्री आया थी DVS मोटर की आय थी आईशर की हिरो मोटर की, टारटा मोटर्स की, M&M की, पसेंजर वीकल्स की, टैक्टर के भी और अशुक लेलेंड के ये मसबूत बिक्री थी आप से जाना चाहेंगे महेश जी अगर अशुक लेलिंड किसी को पसंद हो क्योंकि ये भी शियर चला है लगा के नहीं फसेगा 175-18 की रेंज में लेकिन उस रेंज को पार किया दोसों को भी पार करके अभी उपर कारोबार कर रहा है अशुक लेलिंड के लिए आपका कितना कन्विक्शन है और इसके लिए आपके लक्ष क्या है अशुक लेलिंड काफी टाइम से एक रेंज बाउंड में कारोबार कर रहा था टेकनिकल भी अपन देखे तो अच्छा मोवेंटम जो है अपने को दिखने को मिला है अशुक लेलिंड में आ सकता है अच्छाल 225 से लेकर 240 की टार्गेट है महेश जी की तरफ से अगर हम टीवेस मोटर क्योंकि नतीजे इसके भी अच्छा है थे महेश जी टीवेस मोटर पर आपका क्या व्यू है ऑटो में कई बार यह चर्चा होती है कि अगर टूबिले में रहना है तो टीवेस लेले या बजाज आटो लेले हलांकि वैलुइशन कहीं ने कहीं ये TVS Motor के पक्ष में रहता है आपकी रिडिंग क्या कहती है सर और TVS Motor को लेखर आपका व्यू क्या है इसके लिए क्या टार्गेट आपस जिस्ट करेंगी अपन देखें तो TVS Motor का Market के अंदर तो वह काफी स्ट्रॉंग रहा है और अपने देखें कि इसमें 80 वॉल्यूम जो है वह काफी बढ़ने की गुंज़ई से तो आने वाले मार्केट जो है आने वाले अपकॉमिंग टाइम के एसाब से भी वैल्यूशन करता है तो टीवेस मोटर की यहां से भी अपने को कर सकता है तो मार्केट फर्दर इसको अपकॉमिंग के एसाब से देखेगा और इसके डेटा जो है अपकॉमिंग भी शेल्स के डेटा भी हमारे को लगते है रहने को अच्छा है ने चीए ठीक है टीवेस मोटर को लेखे ये व्यूँ बाइस सो पचास से लिखर तेई सो रुपे तके टार्गेट है महेश जी की तरफ से